चलिए साहब, सर कैपिटल बजटिंग चैप्टर बहुत सिंपल और बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर, तो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है सर कैपिटल। सर हालांकि इस चैप्टर को आपकी किताब में दो पार्ट में बांट दिया गया है। पहले मैं क्लियर कर दूं कि हम पढ़ेंगे कैसे। एक आपका बेसिक ऑफ कैपिटल बजटिंग, जो कि आरपी रस्तोगी के बुक में ये आपको यूनिट नंबर टू का थर्ड चैप्टर मिलेगा। बुक में देखने को थर्ड चैप्टर मिलने वाला है। इसका सेकंड पार्ट है टेक्निक्स, टेक्निक्स कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स, ये आपको यूनिट नंबर टू का ही है ये, और ये चैप्टर नंबर फोर देखने को मिलेगा। सर एग्जाम में किसी इस टॉपिक पे से भी पूछा जा सकता है सवाल और इस टॉपिक में से भी पूछा जा सकता है। मैं इन दोनों चैप्टर को एक सिंगल चैप्टर मान के करूंगा, यानी पहले कुछ क्वेश्चंस इसके करेंगे, इस क्वेश्चन से जो कनेक्टेड इस चैप्टर में होगा हम इस चैप्टर पे स्विच कर जाएंगे। सिर्फ आपकी किताब में ये दो पार्ट में बांटा हुआ है, अदरवाइज ये चैप्टर दो पार्ट में होता ही नहीं है कभी, ये सिंपल एक चैप्टर होता है हमारा। तो कुछ हम मिक्स करके दोनों चैप्टर को लेके चलेंगे, तो आप सभी बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो कि सर थर्ड चैप्टर चल रहा था, आप फोर्थ चैप्टर के क्वेश्चन क्यों करा रहे हो, अभी तो थर्ड ही नहीं खत्म हुआ है। तो मैं इन दोनों चैप्टर को सिंगल चैप्टर मान के चलता हूं। क्वेश्चन हम इसके भी सारे कर लेंगे, इसके भी, लेकिन जिससे हमें एक सिस्टमेटिक अप्रोच से समझ में आ जाए सारा, वही अप्रोच हम इसमें पूरे में फॉलो करने वाले हैं। तो चलिए, आपको सभी बच्चों को पहले मैंने इसलिए क्लियर कर दिया कि बाद में आप परेशान ना हो। चलिए चैप्टर का नाम लिख लेते हैं, दैट इज आपका कैपिटल बजटिंग।
हम्म। सर सबसे पहले कैपिटल का मतलब क्या है यहाँ पे? सर कैपिटल का मतलब क्या है यहाँ पे? What is the meaning of capital? तो अगर हम कैपिटल की बात करें, ध्यान दीजिएगा इधर सभी बच्चे, अगर मैं कैपिटल की बात करूँ तो यहाँ पे कैपिटल का मतलब है सर एसेट। सर लेकिन पहले तो कैपिटल का मतलब कुछ और देखा था हमने, बिल्कुल सही। कैपिटल का मतलब होता था पूंजी, जो कि ऑनर अपने बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए लगाता है। आपने इस चैप्टर के अंदर कैपिटल का मतलब क्या समझना है सर? एसेट्स। और एसेट्स में भी ज्यादा से ज्यादा हमारे सवाल में मशीनरी यूज होगा, मशीनरी यूज होने वाला है। तो सर इस चैप्टर में क्या होगा? हमें बजटिंग, बजटिंग का मतलब होता है अंदाजा, अंदाजा। जैसे मैं आपसे कहूँ कि आपने एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया, या फिर मैं कहूँ आपने डिसाइड किया कि मैं अपना एक स्टार्टअप डालूँगा, मैं अपना एक बिजनेस स्टार्ट करने जा रहा हूँ, तो मैं बोलूँगा फिर भी अंदाजन आपको कितने पैसे लग जाएँगे, कोई बजट वजट बनाया है आपने, आपके कितने पैसे लग सकते हैं इस काम को स्टार्ट करने में? तो आपने बोले लग जाएँगे 10 से 15 लाख के बीच में, तो वो आपका अंदाजा है 10 से 15 लाख। क्या ऐसा एक्चुअल फैक्ट है कि 10 लाख लगेंगे या 15 लाख? कभी भी ऐसा नहीं होगा, हो सकता है इससे ज्यादा भी लग जाए। तो बजटिंग का मतलब क्या है? एक अंदाजा। जैसे सपोज करो मैंने कहा कि एक काम करते हैं, हम कहीं घूमने जाते हैं, तो घूमने जाएँगे तो कुछ ना कुछ पैसे तो लेके जाएँगे। अब ऐसा मैं कहूँ कि चलो यहाँ से दिल्ली से हम चलते हैं, सपोज दैट वैष्णो देवी घूमने के लिए चलते हैं, तो आप ऐसा तो नहीं है 20-30 करोड़ रुपए लेके चले जाओगे, आप अंदाजे से पैसे लोगे ना, तो कितने पैसे आपके लग जाएँगे घूमने के लिए, तो आप वो अंदाजा लेके चलिए। तो अंदाजा आपने बोला कि आने जाने का किराया, वहाँ रहने का थोड़ा बहुत और खाने पीने का, तो 2000 ट्रेन का किराया लग जाएगा, खाने पीने में 2000 लग जाएगा, 5000 एक लोगों के लिए सफिशिएंट है। क्या आपके 5000 ही खर्च होंगे वहाँ पे? जी नहीं, ऐसा हो सकता है कि वहाँ पे आपके 4500 रुपए भी खर्च हो, और यह भी पॉसिबल है कि वहाँ पे 5500 भी खर्च हो जाए। तो बजटिंग क्या होता है? अंदाजा। तो सर इस चैप्टर में क्या अंदाजा लगाएँगे? इस मशीनरी को खरीदने का, इस मशीनरी को खरीदने का अंदाजा लगाना है कि जब खरीदेंगे तो at the end of एंड ऑफ लाइफ इस मशीनरी को खरीदने के बाद हमें प्रॉफिट होगा या फिर लॉस हो जाएगा। हम एक एसेट्स को खरीदेंगे क्योंकि आप कोई भी मशीनरी खरीदते हो तो मशीनरी अगर मैंने खरीदा तो उसको क्या किस लिए खरीदा होगा। मान लेते हैं मेरा मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो मैं मशीनरी खरीदूँगा तो मैं मैन्युफैक्चरिंग करूँगा। अब मैंने 10 लाख रुपए की मशीनरी खरीदी, हर साल मैन्युफैक्चरिंग करूँगा तो कितने यूनिट मैं बेच पाऊँगा, उस पर कितना खर्चा लगेगा, उस मशीनरी की वजह से फाइनली हर साल मुझे 10 सालों तक कितनी इनकम जनरेट होगी। अगर 10 लाख रुपए की मैं मशीनरी खरीद रहा हूँ और अंदाजा मैंने लगाया कि इससे मेरी 9 लाख की ही कमाई हो सकती है, तो क्या मैं इस मशीनरी को खरीद लूँगा? अगर मैंने 10 लाख रुपए का एक मशीनरी खरीदा, और सिंपल सा एग्जांपल देखिए, सुनिए मैं एग्जांपल लिख भी देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। सर एग्जांपल क्या ले रहे हो, मैंने एक मशीनरी खरीदा, सर कितने का खरीदा? सर 10 लाख रुपए का खरीदा, और एवरी ईयर, एवरी ईयर मेरा जो सेल्स होगा, दैट इज सेल्स मेरा होगा मान लेते हैं 2 लाख रुपए का, और इस पे मेरा जो टोटल कॉस्ट लग जाएगा, variable cost, fix cost, depreciation, appreciation सब लग के हमारा लग जाएगा मान लेते हैं 1 लाख रुपए। और कितने बचे मेरे जेब में? 1 लाख। यानी प्रत्येक ईयर हर साल मेरे एसेट्स पे मुझे कितना मिल जाएगा? 1 लाख। मेरे एसेट्स पे मुझे कितना मिल जाएगा? 1 लाख। मैं लिख रहा हूँ एवरी ईयर मुझे कितना मिल जाएगा? 1 लाख। और मैंने कहा इस मशीन की लाइफ सर 9 ईयर है, आप इस मशीन को 9 ईयर तक ही इस्तेमाल कर पाओगे। तो आप अंदाजा लगाओगे भैया मैंने मशीनरी कितने का खरीदा, बताओ? 10 लाख का खरीदा, और हर साल की कमाई कितनी हो रही है? 1 लाख। तो 10 सालों में बताओ कि आप 10 साल तो चलेगा नहीं मशीन, मशीन कितना चलेगा? 9 साल। आप पूरा मशीन को इस्तेमाल भी कर लो तो आपके पास कितने पैसे इकट्ठे हो पाएँगे? 9 लाख। और मशीनरी कितने का खरीदा? 10 लाख। तो ये तो आपका नुकसान वाला सौदा हो गया ना, यहाँ तो आपका नुकसान हो गया, एक सेकंड, यहाँ तो आपका नुकसान हो गया, ठीक है, यहाँ तो आपका नुकसान हो गया 9 लाख, तो 1 लाख का नुकसान दिख रहा है। तो आपको करने के बाद नहीं, आपने पहले एक क्या करा, एस्टिमेशन किया, पहले एक अंदाजा लगाया। तो आप क्या इस मशीनरी को खरीदोगे? तो जवाब है सर इस मशीनरी को खरीदने में जब नुकसान ही लग रहा है तो हम क्यों खरीदे, नहीं खरीदेंगे। दूसरा, अगर मैं बोलूं इस मशीनरी का अगर लाइफ में 15 साल कर दूँ तो, तो आप 10 लाख रुपए लगाकर 15 साल तक एक एक लाख रुपए लोगे तो कितनी कमाई हो गई? 15 लाख। तो क्या आप इस मशीन को खरीदोगे? तो हम खरीद लेंगे। तो हम कैपिटल एसेट्स का अंदाजा लगाएंगे कि इस एसेट्स को हमें खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए। और इसको अंदाजा लगाने के लिए डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास टूल है, जैसे पे बैक पीरियड है, जैसे इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न है, जैसे आपका अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न है, नेट प्रेजेंट वैल्यू है। काफी सारे टूल एंड टेक्निक्स को इस्तेमाल करके हम इसके अंदर यूज करेंगे, ठीक है ना। तो जैसे मैंने कहा कि हमारे दो पार्ट में बटे हुए हैं, तो यहां पे कुछ हमारे टेक्निक्स हैं यानी टूल्स हैं हमारे, एक तरीके से कह सकते हो। Sir what is the tools, यहां पे हम सीखेंगे इस चैप्टर में कि हाउ टू कैलकुलेट आईआरआर, बाद में डिस्कस करेंगे फुल फॉर्म, पे बैक पीरियड क्या होता है, पे बैक पीरियड क्या होता है, या फिर एआरआर क्या होता है, या फिर एनपीवी क्या होता है, ये सारी बातों का इसमें हम डिस्कशन करेंगे। इस वाले चैप्टर में मेजर फोकस रहेगा कि जैसे आपने यहां पे बताया कि हर साल की आपकी इनकम कितनी हो रही है, 1 लाख, तो हर साल का जो इनकम निकालोगे यानी सर इनफ्लो जो निकालोगे वो सीखने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर के हाउ टू कैलकुलेट इनफ्लो। तो चलिए सर आगे चलते हैं। इसको मैं आपके सामने एक प्रॉफिट एंड लॉस पहले बना दूं और इसको हम समझेंगे इस बात को, फिर हमारे लिए वो बातें समझना बड़ा आसान हो जाएगा। एक आपके सामने मैं प्रॉफिट एंड लॉस बनाने जा रहा हूं और कुछ सवाल मैं पूछूंगा तो आप मुझे जवाब दीजिएगा। हमारा अब स्टार्ट हो चुका है सर, क्या स्टार्ट हो चुका है? तीसरा चैप्टर। सर तीसरा चैप्टर कौन सा है? ओनली कैपिटल बजटिंग में हम इनफ्लो वगैरह निकालने की बात करेंगे। चलिए मान लीजिए मैंने एक अपने सामने बनाया प्रॉफिट एंड लॉस, एक बना लिया आपके सामने मैंने, ये रहा profit and loss. By side में मैंने लिखा, पुराने वाला बना रहे हैं, बाय साइड में जीपी मान लेते हैं कि 3 लाख रुपए ग्रॉस प्रॉफिट है। यहां पे लिखा मैंने टू सैलरी, मान लेते हैं 50,000। यहां पे लिखा मैंने टू रेंट, मान लेते हैं 10,000। यहां पे लिखा मैंने टू डेप्रीशिएशन, मान लेते हैं 40,000। तो आप मुझे बताइए कि मेरा नेट प्रॉफिट कितना होगा।
आप सभी ने बहुत बार ये चीजें निकाला हुआ है अपने लाइफ में। तो ये तीन लाख हो गया, ये तीन लाख हो गया। तो सर नेट प्रॉफिट क्या आएगा? बहुत सिंपल सी बात है, इस तीन लाख में से ये हम सारी चीजें घटा देंगे तो कितना आ रहा है नेट प्रॉफिट हमारा? एक लाख रुपए आ रहा है। एक लाख ही आएगा ना, चालीस पचास एक लाख दो लाख, सॉरी दो लाख। नेट प्रॉफिट क्या आ गया हमारा? दो लाख रुपए आ गया। क्या ये सभी बच्चों को क्लियर है? अब नेट प्रॉफिट का मतलब बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता कि ये पैसे आपके पॉकेट में होंगे। ये पैसे पॉ-, मैं कहूं कि आपके पॉकेट में दो लाख हो सकते हैं तो आपके पास दो लाख बिल्कुल भी नहीं होगा। सर ऐसा क्यों कह रहे हो? प्रॉफिट जब दो लाख है तो पॉकेट में तो मेरे कितने होने चाहिए? दो लाख ही होने चाहिए। लेकिन दो लाख क्यों नहीं होंगे? क्योंकि इसके अंदर एक ऐसा पॉइंट ये है जिसके ऊपर आपको कैश इनफ्लो या आउटफ्लो नहीं होता डेप्रीशिएशन पे। तो इसका मतलब सर हमारा प्रॉफिट कितने का है? वैसे देखा जाए तो हमारा प्रॉफिट जो आ रहा है दैट इज दो लाख का आ रहा है, लेकिन अब हमें जो टैक्स देना है वो पता है किस पे देना है? नेट प्रॉफिट पे देना है। टैक्स किस पे देना होता है? मान लो टैक्स हमारा पचास परसेंट है सपोज करो, तो अगर पचास परसेंट टैक्स है और यहाँ पे मैं अपना टैक्स माइनस कर दूं, समझना बात को, पचास परसेंट मतलब एक लाख का टैक्स हो गया। अगर फिफ्टी परसेंट निकाल दें तो हमारे पास जेब में बचे कितने? एक लाख। और ये डेप्रीसिएशन वाला चालीस हजार भी तो मेरे जेब से नहीं गया था, तो ये भी मेरे पास चालीस हजार रुपए बचा होगा। तो मेरे पॉकेट में जो कैश होगा दैट इज कितने का होगा? एक लाख चालीस हजार का होगा। समझ रहे हो बात को? यानी सर टैक्स देके मैं ये जानना चाहता हूं आपके पॉकेट में कितना कैश पड़ा हुआ है। ठीक है, चलो दोबारा मैं आपसे पूछता हूं, आप बताना कुछ सिचुएशन चेंज कर दे ताकि आपको समझ में आ जाए बातें। तो सर मैंने बताया मेरा टैक्स मैं बदल देता हूं यहाँ पे, मान लो सपोज टैक्स मेरा थर्टी परसेंट है और मैं यहाँ पे भी कुछ बातें चेंज कर देता हूँ। सपोज करो मैं डेप्रिसिएशन कर देता हूँ सपोज साठ हजार, तो मेरा नेट प्रॉफिट क्या आएगा सर? नेट प्रॉफिट क्या आएगा? आ, तीन लाख माइनस में साठ हजार माइनस में साठ हजार, दैट इज वन एट्टी आ गया। आपके सामने मैंने एक लाख अस्सी हजार नेट प्रॉफिट निकाल के दिखा दिया। अब मुझे बताइए कि मेरे पॉकेट में कैश कितना होगा टैक्स देने के बाद, कैश कितना होगा ये बताइए। निकालिए फटाफट कितने कैश होंगे पॉकेट में, बताइए। अभी मैंने एक छोटा सा कैलकुलेशन, जो भी आता है सही आए गलत आए बताइएगा, कितना कैश होगा मेरे पास, कैश कितना होगा, कैश कितना होगा। आफरीन का आया 190, 190 दिया, दिया क्या है 186, सौरभ का है सर ओनली 84 होगा, आकृति का 90 होगा, अर्नब का 126, सोनल 186। बहुत बच्चों के अलग-अलग जवाब आ रहे हैं। चलिए मैं एक बार कैलकुलेट करता हूं, जिन बच्चों ने निकाल लिया वो देखेंगे भी, ठीक है ना। चलिए सर कैश, हमें कैश कैलकुलेट करना है। तो सबसे भैया मेरे पास नेट प्रॉफिट है जो कि मेरे पॉकेट में आया 180 का, है ना। अब इसके ऊपर सरकार को जब मैं टैक्स दूंगा तो पैसा चला जाएगा। मैं ये जानना चाहता हूं मेरे पास कितने बचे सब काम करने के बाद। अब इसमें से माइनस क्या करोगे सबसे पहले सर, आप टैक्स माइनस करोगे, दैट इज 30% है, तो इसका निकालोगे तो कितना आ जाएगा 84,000। नाउ हमारे पास जो अवेलेबल फंड आया वो आया एक लाख एटी फोर चले गया तो 26,000 है ना। वापस से हमें क्या करना होगा, वापस से डेप्रीशिएशन ऐड कर देना होगा, क्योंकि डेप्रीशिएशन क्यों ऐड कर रहे हो सर, यहां माइनस क्यों किया था? माइनस इसलिए किया था इनकम टैक्स निकालने के लिए, तो हमें डेप्रीशिएशन माइनस करना पड़ता है। लेकिन मैं प्रॉफिट नहीं जानना चाह रहा, इनकम टैक्स नहीं जानना चाह रहा, मेरे पास कितना कैश है ये जानना चाहता हूं। तो वापस से ऐड कर दोगे डेप्रीशिएशन, इसमें पैसा गया ही नहीं, दैट इज 60,000, तो मेरे पास बच गया 186,000। तो जिन बच्चों का आंसर था 186, वो करेक्ट आंसर था कि 186 मेरे पॉकेट में पड़ा हुआ होगा। क्लियर है? एक और सवाल दें आपको। चलिए जिन बच्चों का गलत था वो दोबारा से ट्राई करेंगे और इस सवाल को फिर से करके दिखाएंगे। मैं बस थोड़े थोड़े वेरिएशन कर देता हूं इसमें। मैं इसमें एक और वेरिएशन करने जा रहा हूं। चलिए सर इसको वेरिएशन में लेते हैं। इसको मैं कर रहा हूं 40,000। तो साहब मेरा प्रॉफिट जो आ जाएगा बदल जाएगा, प्रॉफिट आ जाएगा ये टोटल एक डेढ़ लाख। तो मेरा प्रॉफिट कितना आ गया, 1.5 लाख। अब मुझे बताइए मेरे पास कैश कितना बचा हुआ होगा, 1.5 लाख। अब बताइए मेरे पास कैश कितना बचा हुआ होगा। कैश की बात कर रहे हैं, हमारे पास कैश कितना होगा, प्रॉफिट नहीं जानना चाहता मैं। सबसे पहले डिफरेंशिएट क्रिएट करिए, व्हाट इज द कैश और व्हाट इज द प्रॉफिट के बीच में डिफरेंस क्या है। प्रॉफिट तो जो आ गया, कैश जो मेरे पॉकेट में पड़ा है। दिया ने दिया 165, हर्ष ने दिया 165, आदित्य ने दिया 165, 165, ज्यादातर बच्चों का, एक बच्चे का 120 भी दिखा मुझे, 165, 165, मैक्सिमम बच्चों ने जवाब दे दिया 165। तो सर एक बार चेक क्रॉस वेरीफाई कर ले।
तो सर हमारा जो नेट प्रॉफिट था दैट इज आया था 150, इसमें से सबसे पहले माइनस कर देंगे दैट इज अ टैक्स, जो कि आ जाएगा 45,000। तो मेरे पास बचा 1,05,000 और प्लस क्या कर देंगे साहब, प्लस कर दोगे डेप्रीशिएशन जो कि है 60,000। तो सभी बच्चों ने सही जवाब दिया 165। इसी को हम पता है क्या बोलते हैं, कैश इनफ्लो। इनफ्लो मतलब जितना पैसा मेरे पास आएगा दैट इज कैश इनफ्लो। इसी टर्म्स को क्या बोलेंगे हम, कैश इनफ्लो। एक और सवाल दें इसी तरीके का, चलिए आप बताना है। देखो अब मैंने पी एंड एल बना दिया है, अब पी एंड एल से प्रॉफिट भी आपने ही निकालना है और पूरा क्वेश्चन करना है। देखते हैं कौन बच्चा अपना माइंड यूज करता है। मैंने कहा सर मेरा सेल्स है 5 लाख का, वेरिएबल कॉस्ट है 3 लाख का, फिक्स कॉस्ट है मेरा 1 लाख का और टैक्स है मेरा मान लेते हैं 20% और मेरा डेप्रीशिएशन है दैट इज 40,000। मैंने ये जानकारी दिया, पिछली बार जानकारी मैं आपको पूरा अरेंज करके दे रहा था, नाउ मैंने आपको ये जानकारी दिया। आप बताइए कैश कितना इनफ्लो होगा। थोड़ा टफ क्वेश्चन है अभी के लिए, लेकिन फिर भी आपको पहले नेट प्रॉफिट निकालना है, फिर डेप्रीशिएशन एड बैक करना है, टैक्स वैक्स निकाल के। तो अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप बताइए कितना होगा आपका, फटाफट से जवाब दीजिए। दिया का जवाब आ गया 88,000। दिया का जवाब आ गया सर 88,000। कुछ बच्चों का जवाब 88, आजम का भी 88, वंशिका 88, कुणाल 88, अर्नव 88, सुदर्शन का 120, 88, 88। काफी बच्चों का 88 आ रहा है। मैक्सिमम स्टूडेंट की बात करें तो वो जो आ रहा है ना वो 88 आ रहा है मैक्सिमम स्टूडेंट की बात करें। आप बताइए जितने बच्चे ऑफलाइन में क्या आ रहा है, 88 आ रहा है, कुछ बच्चे कह रहे हैं 120 आ रहा है। एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं। चलिए देखिए कैसे निकालते हैं। सिंपल सा रूल है सर, अगर हमारा सेल्स है, आप देखते जाइएगा 5 लाख, सेल्स कितने हैं 5 लाख, इसमें से माइनस कर दें वेरिएबल कॉस्ट 3 लाख और इसी में से माइनस कर दें एफसी कितने हो गए 1 लाख, और माइनस कर दें डेप्रीशिएशन भी कितने, आप सेल्स में से सारी चीजें माइनस करते हो ना 40,000, तो आपके पास जो नेट प्रॉफिट आ गया, यानी जिसको हम बोलते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, याद होगा ई बी आई टी, इतने सारे पॉइंट में करा profit before interest and tax, लेकिन इसको हम ई बी टी बोल देते हैं।
इंटरेस्ट की बात ही नहीं है इसमें, तो ईबीटी जिसको हम ईबीटी बोल देते हैं शॉर्ट फॉर्म में। कितने बचे सर? 4 लाख चले गए तो 60,000 आ गए ना। अब इसमें क्या माइनस होगा हमारा? टैक्स। कितने परसेंट सर? 20%। तो दैट इज 12,000 माइनस कर दोगे इसमें से, तो बचे कितने? 48। ये क्या हो गया? Profit after tax. तो हम वापस से इसमें क्या ऐड कर देंगे? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हमारा बचा 48, और वापस से एड बैक कर दो डेप्रीशिएशन, क्योंकि इसमें पैसा गया नहीं था। सर माइनस क्यों किया था फिर? क्योंकि हमें टैक्स निकालने के लिए एक्यूरेट प्रॉफिट चाहिए as per income tax department. Income tax department बोलता है सारे खर्चे माइनस करो, चाहे आपके पैसे जा रहे हो नहीं जा रहे हो, तो उसके लिए टैक्स, क्योंकि हमें ये वाला एक 12,000 रुपए चाहिए था। तो अब बताते हैं डेप्रीशिएशन क्या था सर? 40। तो जिन बच्चों का जवाब 88 था बिल्कुल करेक्ट आंसर था, आप भी देख लीजिए जिन बच्चों का 88 नहीं आया था तो कैसे आया था। क्लियर है कैसे आया 88? इसको हम क्या बोलते हैं? इनफ्लो, ठीक है ना। अब मैं एक सिंपल सा एक और एग्जांपल ले, चलिए मैंने कहा sales 1000 unit at the rate 100 each, variable cost 10 rupees, fix cost, या 10 की जगह पे चलो 10 रहने दो, फिक्स कॉस्ट 1 लाख, 1 लाख ज्यादा हो गया, ज्यादा हो गया 1 लाख तो, फिक्स कॉस्ट 10,000, डेप्रीशिएशन, अब थोड़ा मैं आपको उलझाना चाहता हूं, मैंने कहा मशीनरी 1 लाख, डेप्रीशिएशन 20%, टैक्स, टैक्स दे दिया मैंने 30%। अब बताइए cash in flow, cash inflow बताइए। चलिए ये क्वेश्चन है, थोड़ा मैंने और चेंज किया इस क्वेश्चन में। <clears throat> क्या आ रहा है चलिए अभी देखते हैं। रजिस्टर पे पेन करके करें तो वीसी कितना है सर? वीसी 10 रुपए है, वीसी 10 रुपए, 10 रुपीज वीसी है। 62,000 वंशिका, हर्ष 62, आदित्य 62, सौरभ, अ, शुभम का है 68 300, 78 भी आंसर आया, 62 भी आया है, ज्यादातर बच्चों का देख रहे हैं 62। पुरानी स्लाइड दिखा दें, अभी करके दिखा देंगे। वंदना आपने तो छह लाख उनतीस हजार एक जीरो एक्स्ट्रा लगा दिया। 62, हंड्रेड परसेंट सिक्सटी टू ही आंसर है। <laughs> चलिए देखें आपका क्या है बताओ। चलिए चेक करते हैं। सबसे पहले अगेन सेल्स लेंगे सर, दैट इज सेल्स कितना होगा सर? अगर आपके हजार यूनिट सौ के हिसाब से तो सेल्स आ गया, माइनस कर दो वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट हजार यूनिट पे दस रुपए के हिसाब से सर दस हजार, माइनस कर दो फिक्स कॉस्ट, तो सर फिक्स कॉस्ट मैंने सीधा ही दस हजार बताया हुआ है, माइनस कर दो डेप्रीशिएशन, चालाकी यहाँ करी मैंने सर। डेप्रीशिएशन के लिए आपको मैंने क्या दिया, मशीनरी और उस पर डेप, तो एक लाख के ऊपर बीस परसेंट अगर निकाल लो तो दैट इज कितना आता है आपका बीस हजार। तो अब फाइनली हमारा प्रॉफिट आ गया साठ हजार, इसमें माइनस कर दो टैक्स, ये हमारा profit before tax, tax minus करो, टैक्स कितना बताया तीस परसेंट, अठारह हजार, तो कितने आ गए सर बयालीस हजार। वापस से ये पी ए टी आ गया पैट, और प्लस कर दो आप depreciation, profit after tax, depreciation कितना था बीस हजार, तो जिन बच्चों का जवाब था बासठ हजार, हंड्रेड परसेंट ठीक था। देखिए बताइए किसी बच्चे का डाउट है, किसी का डाउट? एक और सवाल दें। अब एक नए वर्ड और देखें, इसको हमने क्या बोला कैश इनफ्लो, और इसी को हम एक वर्ड और भी बोल सकते हैं, चलो कैश इनफ्लो ही बोलते हैं अभी तो, बाद में टेक्निकल वर्ड मैं ऐड करता जाऊंगा। तो मेरे हिसाब से अगर ऐसा सवाल आता है, कई बार ऐसा सेम सवाल, ऐसा मत समझना कि ये मैं सिर्फ और सिर्फ बेसिक करा रहा हूं, ऐसे सवाल कई बार दस नंबर में पूछे गए हैं आपसे, सिर्फ इनफ्लो निकालने को। अभी मैं दिखा भी दूंगा, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में बस टेक्निकल वर्ड होता है, आप कैश इनफ्लो बताइए कितना होगा, तो सर कैश इनफ्लो इस तरीके से निकाला जाएगा। चलो एक और सवाल देते हैं इसके अंदर, मान लेते हैं या बुक के सवाल करें, चलो बुक का सवाल करते हैं। ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन, देखते हैं जो हमने सीखा वो अप्लाई करके एक बार देखते हैं। कहता क्या है सर, कॉस्ट ऑफ प्लांट, यानी कॉस्ट हमारे प्लांट का, प्लांट की प्राइस दे दी कितने की आपकी, इट हैज एस्टिमेटेड लाइफ दे दिया इस प्लांट का पांच साल, और आफ्टर द डिस्पोज्ड ऑफ यानी स्क्रैप वैल्यू जीरो है। सर ये जानकारी क्यों, ये जानकारी है ताकि आप फाइंड कर पाओ डेप्रीशिएशन। कैसे सर डेप्रीशिएशन, क्योंकि फॉर्मूला होता है एक, आपको याद होगा जब आपको रेट नहीं गिवन तो एक फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, क्या होता है, कॉस्ट प्लस में एक्सपेंस जो भी हुआ माइनस में स्क्रैप डिवाइडेड बाय ईयर।
ऑफ लाइफ। तो सर सवाल के हिसाब से देखा जाए तो यहीं कर लेते हैं ना, बिल्कुल कर लेते हैं। सवाल के हिसाब से पांच लाख रुपए और स्क्रैप स्क्रैप है नहीं, जीरो, लाइफ कितनी है पांच, तो हर साल का डेप्रिसिएशन एक लाख रुपए। हमने ये निकाल लिया मोटा मोटा अंदाजा। आगे क्या कहता है क्वेश्चन में? क्वेश्चन में कहता है profit before depreciation interest and tax, जिसको पीबीआईटी के नाम से बोल दिया। ओके, यानी हमारा sir profit before interest and tax यानी सेल्स वेज। सर पीबीआईटी क्या है? पीबीआईटी क्या है? जो यहां तक चल रहे थे हम यहां तक, यानी क्वेश्चन ने यहां तक की जानकारी दी है। जैसे कि यहां तक अगर आप सॉल्व करते पुराने वाले क्वेश्चन में तो जो आप जवाब देते सर दैट इज अस्सी हजार रुपए। तो क्या इस अस्सी हजार में डेप्रिसिएशन माइनस है? नहीं सर। क्या इस अस्सी हजार में इंटरेस्ट माइनस है? नहीं। क्या इस अस्सी हजार में टैक्स माइनस है? नहीं है। तो इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोल दिया जाता? Profit before interest and tax भी बोल दिया जाता है, या डेप डी टी भी बोल दिया जाता है। इंटरेस्ट की जगह पे PBDT, profit before depreciation and tax भी बोल दिया जाएगा शॉर्ट फॉर्म में। चलिए आइए, तो यहां पे क्या देता है एक बार देखें। कहता है profit before depreciation interest and tax, PBIT बोल दिया, वैसे डीटी भी लगाना चाहिए था, कोई बात नहीं। यानी एक लाख पचहत्तर हजार आपको दिया जा रहा है, लेकिन इसमें से क्या डेप्रिसिएशन माइनस है या नहीं है बताइए। क्या डेप्रिसिएशन इसमें से माइनस है कि नहीं है? सवाल में आप ध्यान से देखिएगा तो क्लियरली मेंशन है सर इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस नहीं है, तो इसका मतलब सर डेप्रिसिएशन का तो काम पड़ेगा। Find out the yearly cash flow, आपको ईयरली कैश फ्लो बनाना है प्लांट का, और गिवन टैक्स रेट थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट रेट है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे इसमें से सर? सबसे पहले क्या माइनस करेंगे? टैक्स कब लगेगा? डेप्रिसिएशन माइनस करने के बाद टैक्स लगेगा प्रॉफिट पे या पहले लगेगा? बताइए। टैक्स कब लगता है आपका? जब सारे खर्चे माइनस हो जाते हैं तभी लगता है। क्या खर्चे में डेप्रिसिएशन माना जाता है या नहीं माना जाता? माना जाता है, तो हमें डेप्रिसिएशन पहले माइनस कर देना चाहिए, तो हम डेप्रिसिएशन माइनस कर देते हैं। सर डेप्रिसिएशन पूरे क्वेश्चन में कहीं नहीं है, लेकिन हमने निकाल लिया, तो दैट इज कितना माइनस हो जाएगा हमारा? एक लाख। तो बचे जो हमारे प्रॉफिट, प्रॉफिट बिफोर टैक्स हो गया ना ये, तो कितने बच गए हमारे? सेवेंटी फाइव। तो अब इसके ऊपर टैक्स लगाएंगे तो इसमें माइनस कर देंगे क्या सर, हम टैक्स माइनस कर देंगे, दैट इज कितने परसेंट है? थर्टी परसेंट। तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे थर्टी परसेंट का टैक्स, दैट इज ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड, और जब माइनस करेंगे तो आ जाएगा हमारा फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड। ये आ गया प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। अब क्या करना चाहिए इनफ्लो निकालने के लिए?
इनफ्लो निकालने के लिए वापस से डेप्रीशिएशन को ऐड कर देना चाहिए, दैट इज 1 लाख, और जवाब आ गया 152,500। बहुत बच्चों का जवाब आ भी गया सर, इसका आंसर होगा 152,500। इसको क्या बोलेंगे? एनुअल, एक साल का इनफ्लो है। अब मैं बस पूछना चाहता हूं कि इस मशीनरी से पूरी लाइफ में कितना इनफ्लो होगा, तो जवाब है सर एक साल में 1,52,500 होंगे, और इस मशीनरी की लाइफ कितनी है? तो अगर मैंने पूछा लाइफ में बताओ इसका पूरे, तो आप क्या बोलोगे? 1,52,500 रुपए, one lakh fifty two thousand five hundred for each year. And हमें लाइफ क्या है? 5, तो 5 से मल्टीप्लाई करके निकाल सकते नहीं निकाल सकते? तो one fifty two five hundred into में 5, seven six two five double zero, seven six. पहले ये देखिए मैंने क्या ये करके दिखाया, समझ में आया? यानी आपको एक साल की कमाई पता चल रही है और मशीनरी की जितनी लाइफ है, अगर मैं पूरे लाइफ की कमाई पूछूं तो आप मल्टीप्लाई कर दोगे, वेरी सिंपल। 762,500, बिल्कुल सही जवाब। क्लियर है यहां तक?